दक्षड कन्णड जिले के कडाबा कस्बे में अस्थित एक सरकारी कॉलेज में एक युवक ने तीन छात्राओं पर तेजा अफेक दिया जिसे उनके चेहरे बुरी तरह से जलत के पुलस ने मंगलूरू में जानकारी दी एक पुलस दिकारी ने कहा कि इस घटना के बाद लड़कियों को एक नीजी अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया गया भागने के कोशिश में आरूपी को पकड़ लिया गया है पुलस मेरी जानकारी के अनुसार चात्राएं कॉलिज के गल्यारे में बैठकर प्री युनिवर्सिटी कोर्स पर एक श्रा के तयारी कर रही थी उसी दोरान एक यूख ने उन पर तेजाब फिक दिया पुलस ने कहा कि यूख ने अपनी पहचान चिपाने के लिए नकाव और टोपी पहन रखा था वह तेजाब से भरी एक बोतल लेकर चात्राओं के करी पहुचा और उनके चेहरे पर निशाना बनाकर तेजाब फिक दिया आरोपी के पहचान केरल के कासर गोट जिले के रहने वाले अबीन के रूप में की गई है हमले के बाद उसने भागने की कूशिश की लेकिन इस घटना के प्रत्यक्ष दर्श यसाने लोगों ने पीछा कर उसे पकड़ लिया और पलिस के हवाले कर दिया अधिकारे ने कहा कि पड़ितों को कड़ाबा के सरकारे अस्पताल ले जाएगा लेकिन वहां के डॉक्टरों ने परीजनों को सलहा दी कि वह उन्हें बैतर रिलाज के लिए मंगलूरू ले जाए क्योंकि उनके चेहरे काफी जादा बुरी तरीके से जुलस गए है कड़ाबा पलेस इस मामले की जाच कर रही है